मैं SUNILJEE KHANTI BIHARI शुद्ध भारतीय, आप बिहार के तमाम दसवीं कक्षा में अध्ययनरत छात्रों के लिए पुनः एक लाजवाब, रोचक और हास्य परिपूर्ण लेकिन ज्ञानवर्धक लेक्चर सीरीज लेकर के हाजिर हूँ। और ये हिंद चीन राष्ट्रवाद के भाग दूसरे के तहत जहाँ पर मैंने पहले भाग को छोड़ा था उसके ठीक अगले भाग का प्रस्तुतिकरण दे रहा हूँ। लेकिन इससे पहले मैं आपसे आग्रह करूँगा कि आप मेरे पहले भाग को शुरू से अंत तक सुन लें, और यदि उसे आप सुनेंगे शुरू से अंत तक तो दूसरे भाग आपको सुनने ही वक्त आपको शीशे की तरह कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा और आपकी जानकारी बिल्कुल परिपूर्ण हो जाएगी। और यदि आप पहले भाग को ना सुनेंगे तो बेकार है दूसरे भाग को सुनना। शुरुआत करते हैं कंबोडिया के आधुनिक इतिहास के बारे में। कंबोडिया उन्नीस सौ चौवन, 1954 में संवैधानिक राजतंत्र को अपना लिया, अर्थात संविधान को भी अपनाया और राजतंत्र को, को भी अपनाया। तो वहाँ नरोत्तम सिंहानुक, याद रखेंगे, भूलिएगा नहीं, ये आपको ऑब्जेक्टिव में पूछेगा कि नरोत्तम सिंहानुक कहाँ के थे, तो कंबोडिया के। भूलोगे तो नहीं? ठीक, बिल्कुल, हमें पूरी उम्मीद है भूलोगे नहीं। नरोत्तम सिंहानुक ये कंबोडिया के शासक बने। नरोत्तम सिंहानुक ये गुट निरपेक्ष थे, ये किसी भी पक्ष में नहीं जाना चाहते थे, ना अमेरिका के तरफ इनका झुकाव था, ना रूस के तरफ झुकाव था, किसी भी पक्ष के तरफ ये, ये गुट निरपेक्ष थे और तटस्थ नीति के समर्थक थे। ये अमेरिका को कतई पसंद नहीं था। अमेरिका अपने आप को उस समय सुप्रीमेसी जताता था और साम्यवादियों का घोर विरोधी था। इसके कारण अमेरिका चाहता था कि कंबोडिया उनके जी हुजूरी में लगा रहे और, और उनके पक्ष में चलावे। लेकिन जब नरोत्तम सिंहानुक न झुके, कंबोडिया के का झुकाव न हुआ, तो अमेरिका उसके पड़ोसी देश थाईलैंड को उकसा करके कंबोडिया को बेवजह परेशान करते रहता था। तो बेवजह परेशान करते रहता था और थाईलैंड को उकसा करके और कंबोडिया को उलझाना चाहता था। इससे सिंहानुक क्रोधित होकर के अमेरिका से बिल्कुल राजनयिक संबंध तोड़ लिया। तो अमेरिका को और गुस्सा आया, और गुस्सा आया कि यह मेरे जी हुजूरी में न लग करके अब मुझे आँखें तरेर रहा है। परिणाम हुआ कि अमेरिका ने चालीस हजार एकड़ भूमि पर कंबोडिया के चालीस हजार एकड़ भूमि पर जहर की वर्षा करवा दिया और चालीस हजार एकड़ के लगभग भूमि एक तरह से वीरान बना दिया, बंजर बना दिया। और ताकि ये चाहता था कि कंबोडिया झुके, उसके पास गिड़गिड़ा करके आए।
उतना ही पे नहीं माना अमेरिका। 18 मार्च 1970 को नरोत्तम सिंहानुक को षड्यंत्र करके हटा करके और जनरल लोन नोल, याद रखेंगे नाम, जनरल नोल और जनरल लोन नोल के नेतृत्व में सरकार बनाया। लेकिन नरोत्तम सिंहानुक भी संघर्षशील व्यक्ति थे और ध्यान रखिएगा कि राष्ट्र नायक जो होता है वो जल्दी हार नहीं मानते हैं। गांधी जी सिर्फ़ एक घटना से हार नहीं माने, वो बार बार आप देखिए, आपको याद होगा कि गांधी जी असहयोग आंदोलन, इसके बाद गांधी जी ने नमक कर तोड़ो आंदोलन या दांडी मार्च उन्होंने किया था, सविनय अवज्ञा आंदोलन, इसके बाद भारत छोड़ो आंदोलन, सतत संघर्ष करने वाले ही महापुरुष महान होते हैं। उसी तरह से नरोत्तम सिंहानुक पेकिंग चले गए। पेकिंग जिसको चीन की वर्तमान में हम बीजिंग कहते हैं, उसी का पुराना नाम पेकिंग था। वहाँ पर निर्वासित होकर के और जनरल नोल, जनरल लोन नोल के विरुद्ध उसके सरकार को उन्होंने अवैध घोषित कर दिया वहीं से, और राष्ट्रीय संसद को भंग करके जनता से मौजूदा सरकार को अपदस्थ करने का आग्रह करने लगे। तो 1970 में सिंहानुक ने नई सरकार के विरुद्ध युद्ध छेड़ दिया। इस युद्ध में उत्तरी वियतनाम का इसमें सहायता मिला। ये अमेरिका को नागवार गुजरा कि आखिर नरोत्तम सिंहानुक फिर भी नहीं झुक रहा है। तब अमेरिका भी इस युद्ध में शामिल हो गया। अमेरिका जब इस युद्ध में शामिल हुआ तो ये युद्ध बड़ा भयंकर हुआ। अमेरिका को व्यापक नुकसान हुआ, अमेरिका की सैनिक की नुकसान हुई, अमेरिका की आर्थिक नुकसानी हुई। तो धीरे धीरे इस बात का अमेरिका में भी विरोध होना शुरू हो गया। अमेरिकी नागरिक ने भी विरोध करना शुरू किया कि क्या बेवजह है जो अमेरिका उलझ रहा है और अपनी आर्थिक शक्ति, सामरिक शक्ति, सैन्य शक्ति, इन सब का नुकसान पहुँचा रहा है। तो अमेरिकी राष्ट्रपति का जब व्यापक विरोध हुआ, उस समय निक्सन वहाँ के राष्ट्रपति थे, तो निक्सन ने अपने सेना को वापस बुला लिया। तब पाँच वर्ष तक नरोत्तम सिंहानु की लाल खुमेरी सेना, नरोत्तम सिंहानु की सेना का क्या नाम था? लाल खुमेरी। भूलेंगे नहीं, भूलेंगे तो फिर आपको नुकसान होगा। लाल खुमेरी सेना नरोत्तम सिंहानु की लड़ते हुए जनरल लोन नोल को हराया और और हारने की स्थिति में जनरल लोन भाग गया और 1975 ईस्वी में 1975 में कंबोडिया का गृह युद्ध समाप्त हो गया और नरोत्तम सिंहानु फिर से राष्ट्र अध्यक्ष बने और 1978 तक जब तक वो राजनीति से संन्यास नहीं लिए, वो कंबोडिया में सर्वेसर्वा रहे और वहाँ पर उनका ही शासन चलते रहा। बाद में कंबोडिया का नाम बदल करके कंपूचिया कर दिया गया। यह भी प्रश्न अत्यंत महत्वपूर्ण है, ये आपके कंपटीशन में भी पूछता है, आपके ऑब्जेक्टिव के लिए महत्वपूर्ण है, भूलना नहीं। अरे यार भूलते क्यों हो, ये तो प्रश्न आ रहा है, भूलोगे तो फिर चौपट हो जाएगा। कंबोडिया का नाम बदल करके क्या कर दिया गया? उत्तर जल्दी दो, कंपूचिया किया गया। या कंपूचिया किसका नाम बदल करके किया गया? तो कंबोडिया का नाम बदल करके किया। कंबोडिया का नया नाम क्या है? कंपूचिया। यह आपका ऑब्जेक्टिव का प्रश्न है। अब एक नए टॉपिक की तरह टॉपिक की ओर हम लोग बढ़े। वियतनाम गृह युद्ध क्या था और इसमें अमेरिका को कैसे असफलता मिली? तो वियतनाम का अभी समाप्त नहीं हुआ है, हमने पूर्व में भी पढ़ा था, लेकिन अब अगली कड़ी में हम लोग देखते हैं कि जेनेवा समझौता के बाद उत्तरी वियतनाम में साम्यवादी सरकार थी और दक्षिणी वियतनाम में उसमें अमेरिका समर्थित सरकार थी। उत्तरी वियतनाम तो ऐसा हुआ कि आपको दक्षिणी वियतनाम पूंजीवादी का समर्थक था और उत्तरी वियतनाम साम्यवादी का समर्थक था। हम जानते हैं उत्तरी वियतनाम में हो ची मिन्ह का, का उनका प्रभाव रहा था। तो 1956 में किसी तरह से समझौता करा करके चुनाव कराया गया और कहा गया कि यदि जनता चाहती है तो पूरे वियतनाम का चुनाव के द्वारा एकीकरण करवा ले, लेकिन अमेरिका यहाँ पर कूटनीति करते रहता था। उत्तरी वियतनाम एकीकरण चाहता था, लेकिन अमेरिका को डर यह था कि साम्यवाद का बढ़ते हुए प्रभाव से, चूँकि उत्तरी वियतनाम का यदि बढ़ता हुआ प्रभाव रहेगा तो साम्यवाद बढ़ेगा और अमेरिका इसको खतरा मानता था, सामता इसमें साम्यवाद के बढ़ते हुए प्रभाव को। तो अमेरिका ने क्या किया कि 1961 ईस्वी में 1961 याद रखेंगे, शांति के खतरा नाम का एक श्वेत पत्र जारी किया। श्वेत पत्र होता है कि इसमें एक लिखित डॉक्यूमेंट कि ये क्या नुकसानदायक है, और वहाँ पर अपने 4000 सैनिक के लगभग दक्षिण वियतनाम के सहायता के लिए वो भेज दिया। और दक्षिण वियतनाम के तानाशाह वहाँ पर थे न्यो दिन दियम, न्यो दिन दियम, ये दक्षिणी वियतनाम के तानाशाह थे। लेकिन ऐसा हुआ कि 1961 ईस्वी में न्यो दिन दियम को मार दिया गया, लेकिन फिर भी इस युद्ध में उसमें किन उत्तरी वियतनाम को पूर्ण विजय नहीं मिल पाई। अब अमेरिका जब न्यो दिन दियम को मार दिया गया तो इसको अपना प्रतिष्ठा का प्रश्न बना लिया, ईगो का प्रश्न बना लिया। और उसके बाद चूँकि अमेरिका अपने आप को सुप्रीम बॉस समझता था इस वर्ल्ड का, तो अमेरिका इस युद्ध में अब कई तरह के हथियार, बम वर्षक विमान, रासायनिक हथियार का प्रयोग शुरू कर दिया। इसमें अब आपको चंद में चंद मैं ऐसा रासायनिक हथियार का नाम बतलाना चाहता हूँ जो आपको पूछ सकता है। एक रासायनिक हथियार है नापाम, ना याद रखेंगे, भूलेगो तो नहीं? हाँ बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक, SUNILJEE KHANTI BIHARI बतला रहा है, भूलना मत। नापाम एक ऐसा रासायनिक कंपाउंड था जो अग्नि बम गैसोलीन से मिलकर के ऐसा मिश्रण तैयार करता था जो त्वचा से चिपक जाता था और जलते रहता था। इसका प्रयोग वियतनाम युद्ध में किया गया। तो नापाम नाम का रासायनिक हथियार किस युद्ध में प्रयोग किया गया? तो वियतनाम युद्ध में। भूलना मत, नहीं तो कान के नीचे दस लगाऊँगा। अब आओ, अमेरिका इस युद्ध में लगभग दो से ढाई अरब डॉलर खर्च कर दिया। हजारों अमेरिकी सेना मारी गई, फिर भी यह युद्ध अनिर्णायक रहा। और अनिर्णायक होने के कारण अमेरिका का नुकसान बढ़ता चला जा रहा था। अमेरिका को व्यापक नुकसान हुआ। एक और, एक और आपको रासायनिक जहर के बारे में बतलाना चाहता हूँ, उसका नाम था एजेंट ऑरेंज। एजेंट ऑरेंज ऐसा जहर था जिसको ऊपर से छींट देने पर, जिसको ऊपर से छिड़काव कर देने पर पेड़ पत्ते झुलस जाते थे और इसका प्रयोग वियतनाम युद्ध में किया गया। अमेरिका ने वियतनाम के जंगल, खेत, आबादी पर इसका प्रयोग किया। बहुत सारा जंगल वीरान हो गए, आबादी नष्ट हुई और आज भी वहाँ जनता जन्म लेती है तो कुछ लोग वहाँ, या आज भी वहाँ पर बच्चे जन्म लेते हैं तो कुछ बच्चे विकलांग के रूप में पैदा होते हैं। उसी समय पूरा विश्व का ध्यान एक गाँव की तरफ गया। उस गाँव का नाम था, चूँकि वो उस युद्ध के परिणाम में क्या विभीषिका होती है इसके बारे में पूरे विश्व को जानकारी मिली। उस गाँव का नाम था माइली गाँव। याद रखेंगे, भूले हुए तो कान के नीचे दस लगाऊँ या मारूँगा दस गिनूँगा एक, ध्यान रखना, भूलना मत। SUNILJEE KHANTI BIHARI बतला रहा है। तो माइली गाँव का घटना महत्वपूर्ण इसलिए था कि अमेरिकी सैनिक ने बर्बरता का जब इंतहा पार कर गया तो माइली गाँव में पहुँच करके गाँव को सभी पुरुषों को मार दिया और औरत बच्चियों को सामूहिक बलात्कार किया। सिर्फ लाश के बीच एक बूढ़ा आदमी किसी तरह से जिंदा बच गया, क्योंकि उसको भी अमेरिकी सैनिक ने मरा हुआ समझ करके छोड़ दिया और वो बूढ़ा व्यक्ति बाहर आकर के और फिर इस बर्बरता पूर्वक कहानी को सुनाया। जब माइली गाँव की घटना पूरे विश्व में ये पता चला तो अमेरिका की विश्वव्यापी आलोचना हुई, होने लगी। हर तरफ अमेरिका के इस कर्म कुकर्म के बारे में थू-थू होने लगा।
उसी समय राष्ट्रपति निक्सन चुनाव जीत करके अमेरिका के राष्ट्रपति बने। अमेरिका का व्यापक नुकसान हो रहा था इस युद्ध में, आर्थिक, सामरिक, सैनिक बहुत सारा, और फिर भी ये युद्ध अमेरिका जीत नहीं पा रहा था। तब 27 फरवरी 1973, अब अमेरिका भी चाहता था कि किसी तरह से इस युद्ध से हम निकले, तो 27 फरवरी 1973 याद रखिएगा, भूलेंगे नहीं, ऑब्जेक्टिव में आएगा। 27 फरवरी 1973 को पेरिस समझौता हुआ और इस समझौता में वियतनाम युद्ध के समाप्ति पर हस्ताक्षर हुआ और निर्णय यह हुआ कि 60 दिन के अंदर अमेरिकी सेना वापस लौट जाएगी। और अप्रैल और फिर वियतनाम को अमेरिका ने तो काफी उसको नुकसान पहुंचाया था, वियतनाम को एक तरह से उजाड़ दिया था, वीरान बना दिया था, जंगल को चौपट कर दिया था, खेत को चौपट कर दिया था। तो अमेरिका को वियतनाम, अमेरिका पर यह कहा गया कि आप वियतनाम को असीमित आर्थिक सहायता दीजिएगा, क्योंकि वियतनाम को उजाड़ने में आपकी ही भूमिका रही है। तो अप्रैल 1975 में तब उत्तरी वियतनाम और दक्षिणी वियतनाम एकीकृत हो गया, एक हो गया। और इस युद्ध में जान लीजिए अमेरिका को कितना नुकसान हुआ, तो लगभग अमेरिका के साथ अन्य देश को मिला करके जो जितने भी देश इस देश में स्टेक होल्डर थे, शामिल हुए थे, अन्य देश भी अंठानवे सौ पचपन करोड़ डॉलर के लगभग खर्च हुआ था। और सबसे ज्यादा तो नुकसान अमेरिका का हुआ था, चूंकि उसने इसको प्रतिष्ठा का प्रश्न बना लिया था, ईगो का प्रश्न बना लिया था। छप्पन हजार से अधिक अमेरिकी सैनिक मारे गए, तीन लाख से अधिक अमेरिकी सैनिक घायल हो गए इस युद्ध में। इतना एक छोटा सा वियतनाम देश में इतनी नुकसान अमेरिका को भुगतनी पड़ी। तो इस युद्ध में अमेरिका के शाख को, अमेरिका के प्रतिष्ठा को, अमेरिका के ईगो को, अमेरिका के अहंकार को बुरी तरह से धक्का लगा। और ये पूरे Hind-China में हम कह सकते हैं कि अमेरिका बुरी तरह से असफल रहा था और ये अमेरिका के इतिहा-, इतिहास में एक तरह से एक दाग भी है और अमेरिका इस लेसन को कभी भी नहीं भूलेगा। तो इस तरह से आपका Hind-China में राष्ट्रवाद टॉपिक समाप्त हुआ। और इसमें हमने आपको, ये बहुत ही बोझिल टॉपिक था छात्रों, और मैं बिहार के तमाम दसवीं में पढ़ने वाले छात्रगण को लिए, के लिए कहना चाहता हूं कि बहुत ही कठिन और ऐसा टॉपिक था कि जिसको पढ़ाने वाले के लिए भी काफी परेशानी होती है। इसको मैंने आपको सामान्य सरल भाषा में समझाया। और पुनः मैं बिहार के आप सभी छात्र जो दसवें में अध्ययनरत हैं, चाहे कहीं से भी अध्ययनरत हो, पटना से हो, मुजफ्फरपुर से हो, आरा से हो, चाहे आप, आप दरभंगा से हो, सीतामढ़ी से हो, कटिहार से हो, अररिया से हो, बांका से हो, कहीं से भी आप हो, समस्तीपुर से हो, यदि आप पढ़ रहे हैं, आप चाहे गांव से हो, चाहे आप किसी भी कस्बे से हो, आपसे आग्रह है कि SUNILJEE KHANTI BIHARI YouTube channel को सब्सक्राइब करें, अपने मित्रों, अपने स्कूल में इसके बारे में बतलाएं, उन्हें भी सब्सक्राइब करने के लिए कहें। बिल्कुल फ्री है, कोई शुल्क नहीं लगता है। लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मैं आपको एक से एक जानकारी आपके लिए लाता रहूंगा। और इसके साथ ही मैं SUNILJEE KHANTI BIHARI अब आपसे इजाजत ले रहा हूं। जय बिहार, जय भारत।